लेकिन ती फीस्दी आन जेड़ेत फड़े असी करोण लाब भारती हैंगे जना तुसी राशन देंदे हो सब तो वटा योगदानों पंजाब दा किसान जड़ी इननी तो जमीन तो इनना सारा उपज करता है ये कोई आपदा आज हूगी आम आदनी पार्टी पाकिस्तान दे राही ड्रोन दे राही रोज ड्रग साड़े सुबे वे चारे पंजाब दा हर कोने चे हर परवार हर पिंड ड्रग्स तो पीड़े थेगा रोज खबरां चे नौजवान ड्रग ओवर्डोस करके ए मर रही ने ते क्यों ए सरकार ओना ड्रोन्स नो रोकन वास्ते दस साला चे ज़द महें में जी केंडे ने बौडरा नो इना ने तकड़ा करन वास्ते बहुत कुछ कीता है ते आ क्यों नी कीता बहुत ज़रूरी बहुत यदी लोड हैगी सब देता है दसो की ज़दा तोसी वादा कीता सी और डबल क्यों नी होया क्योंकि एस एने सोदा डेटा ये भी दास्ता है कि पजाफ इस दी किसान परवार अज करजाई हो गए ने ते 5 साला चे एक परज़ा 58% बद गया देश ने किसाना बे उते ते आब ही एक सेंटर ओज सा ते किते ना किते किसानी संकट हैगी मैं अपनी सुबे पंजाब जड़े क्रिशी देश सुबा हैगा ओदे बारे में थवानों दसां पे साब तो वाद करजाई पंजाब दे किसान हैगे आज पंजाब जे जटे 85% सब स्मॉल ते माजनल पांच एकड़ वाले तिन तिन लाख दा करजाई हरे एक किसानी कर दे उते हैगा एक किसानी संकट बहुत वड़ा हैगा ते हजारा किसान रोज पंजाब जे खुदकुशी कर रहे ने MSP दे गाल सर महा में हमने किया 18 लाख करोड लेकिन सर साड़े 800 किसान शहीद हो गए किसानी आंदोलन चे उना नो क्या सी MSP दे कमिटी बनाई जाओगी एक लाजबी कमिटी जडे स्वामी नाथन कमिटी दे जडे एक रेक्रमेनेशन C2 प्लस 50% उन्हों लाजबी बनाया ज होगा दो साल निकल गए आज ताई कमिटी नहीं हकीकत आएगी सर की जडे अज कनकनू लेले ये ओधे डी यूरिया बिजाई फर्टिलाइजर ओधी वाडी कटाई अज सी फीसी इंक्रीज हो गई है कोस्ट इंपूट ते आउटपूट सड़ा MSP अज ती चाली फीस किसान नो जेव तो पर ना पेंदा है हकीकत MSP दी आएगी ते सर जल किसान दे कोर कोई मौका होंदा है कि दो पैसे कमाले युक्रेन दे वार चे वीट दी प्राइसेज वगिया ते सरकार ने एक स्पोर्टी बाहन करता था कि किसान दे जेव चे कुछ नाएगी सो सर इस करके मैं बेंती कर दिया कि तुसी स्कीमा जेड़ी चिला दे बहुत वधिया सा छे हजार रुपे वली स्कीम तुसी चलाए किसान सम्मान में दे बहुत चंगी गाले लेकिन क्यों एस स्कीम नो जेड़ा 2021 चे 10 करोड 90 लाक किसाना नो मिलदा सी फिर 2023 चे नो साड़े 8 करोड किसाना सिर्फ लाब भारती क्यों कटा क्यों देते किसाना दे आम दन वाधी ता है नी हुन साड़े पंजाब चे सजड़ा डेड़ फीस्ती हिंदुस्तान दी जमीन है लेकिन ती फीस्ती आन जेड़े तपड़े 80 करोड लाब भारती है जिना तुसी राशन देंदे हो सब तो अले वित्करा क्यों तो सर किसाना पंजाब दे किसाना ने अपना पानी खोया अपना खून पसीना भाया देश नू आनू सोफलस करन वास्ते ते साड़े नाल ए तक का फसल भीमा योजना सर ए तक कोई दास्तानी हैगा कि एस भीमा कंपनिया ने किवें 57,000 क्रोड रुपे कमालिते ने एस योजना तो ते साड़ा पंजाब द्वानी नी मिल दी सानू सेंटर तो साड़ा मुखमंतरी कहनदा सी जे कोई आपदा आज हूगी आम आदमी पार्टी कोई आपदा आज हूगी किसान दी बाप हड़ांगे सिद्धे गदोरिया बाद नू होंगे थाड़ खाते मरी हूँ मुर्गी द्वानी नी दिती सब ओ हड़ा आ गया बाड आ गया किसान मार गए लेकिन किसे ने बानी भड़ी सब वेर में आंदिया घरीबा दे होते सब गरीबा वास्ते बहुत वदिया मैं समझे जड़ा आईशमान भारत तुसी कीता है बहुत वदिया काम कीता है गरीबा नो तुसी मकान दे रहे और राशन बड़ी चंगी गाले सब लेकिन सब जे पची करोड तुसी आबादी नो कहेंदे महा महीं जी की तुसी पौवर्टी लाइन तो चक्या हैगा ते 80 करोड नो लाभ भारतिया नो तुसी राशन देंदे क्योंकि अपना टेड नी पार सकता अपना मकान नी बना सकता अपनी लेट्वी टॉलेट तक नी बना सकता फिर तुसी आखे में केंदो कि बारत विक्सित हो रहा है गा ज़त पा हिंदुस्तान दा हाल ते आही है साथ यूहें रिपोर्ट सेट ओफूड सेक्योरिटी और नुट्रिशन दे आमदन वादी नहीं है मेंग्याई यह नहीं वादगी है पेट्रोल चाली फीस दी डीजल साथ फीस दी आज दालां सतर फीस दियां वादगियाने अना दी कीमता आना दी कीमता पजहतर मिल्क पे मिल्क प्राइक सी 77% सिस 2012 इनना सारा आज रोटी बनान वास ते पांच साल जिना खर्चा होंदा सी आज 65% उस्तों वाद खर्चा आज हो रहा है आम हिंग्याई दे कारण करके आज वादी आज दासता है सब फाइबनेंट वाद मिन जी प्लीज आदी डेटा दासता है कि लोकादी आमदन वेच 5.1% गिरावट होई है ते ओना दी जड़ा है और 5.8 परण किया है गाजस ये अच्छे थिन तो नहीं कह सकते लोहों के लिए अखीर पे मैं आती हूँ सबूदा के ऊपर हां मैं मानती हूं कि और तों के लिए बहुत अची चीज़े करिमा उसकी तर फीस्ति आवास और्टों के नाम पर बहुत बढ़िया चीज इसके लिए तो है 1922 है तो क्राइम अगेंस वेमें तो तस फीस्ती का इंक्रीज हुआ है और मनीपोर में क्या हुआ आज हमारी वो महिलाई जो रेसलर हैं जिन्हों नदेश का नाम रोशन किया कैसे फुट पाथ के अपने मेडल छोड रही है तो सही है बेटी बच्छा के फिर उनका ये हाल ह होगा तो फिर उसको पढ़ाने का क्या फ्रेदा है और इसलिए जेंडर इनिग्वार्टी इंडेक्स में हम 122 नंबर पे हैं और जब ये नारी शक्ति हम घुबन रेजरवेशन घिल हम बास करते हैं लेकिन उसकी कोई डेट ही नहीं देते कि कब से लागू होगा आप बोल मैं यहीं कहना चाहूंगी कि जद राश्रपती जी कहते हैं कि हम बड़े गर्व से कि हम फ्राजल फाइव से हम टॉप फाइव पे हो गए ये बहुत अच्छी चीज है लेकिन ये फ्राजल फाइव से टॉप फाइव में सिरफ देश के वो 10 फीस्ति जिनों के पास 90 फीस्त आता है वह हिंदोस्तान ने जिनों पांच देशों को छोड़ के जो आगे उपर बड़ा है आज हिंदोस्तान का पर कैपिटा इंकम सिरफ 2,14,000 है और चाइना जो हमारे बराबर की पॉपिलेशन है उनका 11,29,000 है और जो दूसरे देशों को इंडोनीजिया ब्रजिल युक आत्मा निर्बर लोग हो तभी देश का बला हो सकता है शुक्रिया सो जी जाब शुक्रिया